हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios। तो आज हम देखेंगे कि corelDRAW को रीसेट कैसे किया जाता है और बिल्कुल फैक्ट्री रीसेट, मतलब जब आपने corelDRAW इंस्टॉल किया था तब जो आपकी सेटिंग्स थी पूरी वो कैसे हम वापस ला सकते हैं। ये कई बार ज़रूरी हो जाता है क्योंकि सारी सेटिंग्स हमें हम अपनी गड़बड़ कर देते हैं या हमें जो सेटिंग्स चाहिए वो मिल मिलती नहीं है हमें। तो इसलिए अगर आपको पूरा एक बार फैक्ट्री रीसेट करना है, जैसे हम अपने मोबाइल को रीसेट करते हैं, तो उस वो हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, अगर आपको कोई यहाँ पे work space missing हो रहा है, यहाँ पे वर्क स्पेस मिल नहीं रहा है, तो वो भी हम यहाँ पे ला सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे लाइट, डिफ़ॉल्ट, टच और स्पेशलिटी, ये सारे वर्क स्पेस के नाम हैं। तो यहाँ पे बहुत बार कैसे होता है, डिफ़ॉल्ट या लाइट वर्क स्पेस ये यहाँ से चला जाता है, वो बहुत सारी वजह से हो सकता है। सिस्टम फाइल अगर करप्ट हो जाए आपकी, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं corelDRAW और सडनली ये एप्लीकेशन क्रैश हो जाए, मतलब आपका शायद पावर कट हो जाए या किसी वजह से कंप्यूटर आपका बंद पड़ जाए, तो वो अगर क्रैश हो जाए तो ये करप्ट हो सकती हैं इसकी फाइल्स, तो और वहाँ पे बहुत कुछ हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो वर्क स्पेस है वो भी मिसिंग हो जाए यहाँ से कोई दो, तो इससे क्या हो जाता है, प्रॉब्लम क्या हो जाती है, अगर आपका डिफ़ॉल्ट वर्क स्पेस अगर यहाँ पे मिस हो गया तो जैसे कि यहाँ पे ये जो टूल्स हैं कॉमन शेप्स टूल्स, ये हमें देखने को नहीं मिलेंगे किसी और वर्क स्पेस में। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे जाऊँ, कोई भी यहाँ पे ले लूँ मैं पेज लेआउट, तो इसको चेंज होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो ये चेंज हो गया। अगर आप यहाँ पे देखें तो ये देखिए ये अभी पेज लेआउट है, तो इसमें अगर आप जाएँ तो देखिए ये जो कॉमन शेप्स का जो टूल था, ऑप्शन था, वो यहाँ पे नहीं है। कॉमन शेप तो आप वैसे भी क्रिएट कर सकते हो एरोज वगैरह, लेकिन अगर आपको यहाँ पे चाहिए तो ये यहाँ पे डिफ़ॉल्ट अगर है ही नहीं तो आपको वो देखने को नहीं मिलेंगे टूल्स। जैसे आप कोई देखिए ये यहाँ पे कॉमन शेप्स, तो यहाँ से आप जो भी टूल्स, तो ये आपको मिलेंगे ही नहीं। अगर आपका, आप कहीं से भी ट्राई करो, भले आप यहाँ पे जाके यहाँ पे जाके कस्टमाइज में से भी अगर ट्राई करो तो वो भी नहीं होगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम मुझे भी आ चुका है। तो आपको वही लाना पड़ेगा, यहाँ पे जो ये वर्क स्पेस है डिफ़ॉल्ट, ये लाना ही पड़ेगा अगर आपको टूल्स चाहिए, ये कॉमन शेप्स वगैरह, ये अगर आपको टूल्स चाहिए जैसे कि स्टार और कॉम्प्लेक्स स्टार, ये भी टूल अगर आपको चाहिए तो वो डिफ़ॉल्ट वर्क स्पेस आपको लाना ही पड़ेगा। तो पहले हम देख लेते हैं कि रीसेट कैसे करना है corelDRAW को, ये दूसरी चीज़ है। रीसेट कैसे करना है वो देख लेते हैं। इसके लिए हम ये क्लोज़ कर देते हैं। तो यहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें अगर ट्राई करें, सपोज़ हमने सारी चीज़ें ट्राई कर ली लेकिन हमारी सेटिंग रीसेट नहीं हो रही है, तो आपको फैक्ट्री रीसेट करना है, तो इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। तो आप जाइए और जहाँ पे भी आपका corelDRAW का शॉर्टकट है या स्टार्ट मेनू से भी आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो।
जैसे कि यहाँ से अगर आपको करना है तो यहाँ से कर सकते हो आप। तो सिर्फ आपको क्या करना है, जो आपकी फंक्शन की है, फंक्शन की एफ एट जो ऊपर होती है, एफ एट को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, छोड़ना नहीं है। प्रेस एंड होल्ड कीजिए एफ एट और इसको स्टार्ट कीजिए। अभी मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ, उसको छोड़ना नहीं है। देखिए जब तक ये मैसेज यहाँ पे अपीयर ना हो तब, तब तक आपको छोड़ना है। अभी मैं छोड़ देता हूँ। अगर आप यहाँ पे येस करें तो ये बिल्कुल ही क्या हो जाएगा, जो आपकी पहले थी सेटिंग, जब आपने इंस्टॉल किया था coreldraw तो तब जो सेटिंग्स थी वो सेटिंग के साथ आपका coreldraw शुरू हो जाएगा। देखिए बिल्कुल नया, जब आपने न्यूली इंस्टॉल्ड coreldraw जो था वो आपको मिलेगा। तो वर्क स्पेस वगैरह यहाँ सब आपको मिल जाएंगे, याद रखिएगा। आप यहाँ से कर सकते हो या आपने स्टार्ट किया, देखिए स्टार्ट मेनू में जाके यहाँ पे corel और F eight press and hold करके रखना है, छोड़ना नहीं है। इसको क्लिक करता हूँ और ये मैसेज आती है, छोड़ देना है। उसके बाद यस जैसे आप करोगे तो आपका जो coreldraw है वो पूरी तरीके से फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह से। उसके बाद इसको मैं वापस यहाँ पे रखता हूँ और वर्क स्पेस का अगर आपको चाहिए तो आपको जाना पड़ेगा। ये देखिए इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ और वापस यहाँ पे जाता हूँ। जो आपकी सिस्टम ड्राइव है, जहाँ पे अपनी ऑपरेटिंग सिस्टम आपने इंस्टॉल की है, वहाँ पे जाइए। ये देखिए मेरे कंप्यूटर में मैंने एच पे यहाँ पे किया है, तो इसको मैं न्यू, न्यू विंडो में ओपन करता हूँ। आप सेम विंडो में करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जाइए, जो आपकी सिस्टम ड्राइव, जनरली ये सी ड्राइव में होता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, और यहाँ पे जाइए यूज़र्स में, यूज़र्स में जाइए, जो आपकी प्रोफाइल है, यहाँ पे मेरी Lakshya Studios की प्रोफाइल, इसके अंदर जाइए और यहाँ पे इस रिबन पे क्लिक कीजिए यहाँ पे और व्यू में जाइए। तो ये ऑलरेडी मैंने ऑन करके रखा है। अगर ये देखिए मैं ऑफ करता हूँ तो यहाँ पे एक ऐप डेटा करके फोल्डर था वो हाइड हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये, ये देखिए ऐप डेटा, इसको अगर मैं ऑफ करूँगा तो ये बंद हो जाएगा क्योंकि वो हिडन फोल्डर है। तो ये हिडन आइटम्स को शो करने के लिए इसको चेक कीजिएगा तो ये आ जाएगा। इसके अंदर जाइए, इसके अंदर रोमिंग में जाइए, उसके अंदर बाद में जाइए corel, और इसके अंदर coreldraw जो भी आपका है वर्जन, मेरा 2020 है, तो इसके अंदर जाके ड्रॉ के अंदर आपको जाना पड़ेगा और वर्क स्पेस के अंदर आपको जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। कई बार वर्क स्पेस अपना करप्ट हो गया किसी भी वजह से, जैसे मैंने बोला कि क्रैश हो गया सडनली आपका एप्लीकेशन coreldraw, तो शायद वो वर्क स्पेस आपको दिखाई नहीं दे रहा है वहाँ पे। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है लेकिन वहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है, तो हम इसको कर सकते हैं। लेकिन सपोज यहीं पे नहीं है, यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा है या आपने कुछ भी किया तो यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो वापस आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा coreldraw अगर यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन यहाँ पे दिख रहा है लेकिन coreldraw में नहीं दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, सिंपली सपोज मेरा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट जो है वर्क स्पेस नहीं दिख रहा है तो इसको मैं सिंपली डिलीट कर देता हूँ। देखिए शिफ्ट डिलीट कर देता हूँ इसको, डिलीट। लेकिन मज़े की बात यह है, जैसे आप इसको डिलीट करोगे और coreldraw वापस यहाँ पे स्टार्ट करोगे, तो यहाँ पे मैं स्टार्ट कर देता हूँ, देखिए वापस यहाँ पे जाता हूँ तो ये देखिए जैसे आप स्टार्ट करते हो coreldraw ये वापस आ जाएगा, वर्क स्पेस वापस आ जाएगा। तो कोई भी अगर आप यहाँ पे ये वर्क स्पेस डिलीट करते हो फाइल यहाँ पे, तो ये जब आप corelDRAW वापस स्टार्ट करोगे तो ये वापस यहाँ पे ऑटोमेटिकली रिस्टोर हो जाता है। तो देखिए वर्क स्पेस में अगर मैं जाऊँ तो ये देखिए डिफ़ॉल्ट वर्क स्पेस वगैरह यहाँ पे ऑलरेडी मौजूद है। तो ये प्रॉब्लम बहुत लोगों को आता है, मैंने भी ये फेस किया है, बहुत देर तक मैंने ये फाइंड आउट करने में मुझे टाइम लगा, लेकिन अगर आप इसको डिलीट कर दो तो ये फ्रेश फाइल एक बनाएगा और उसके बाद ये यहाँ पे आ जाएगा डिफ़ॉल्ट वर्क स्पेस। अगर आप यहाँ पे भी चेक करो, देखिए ये सेम है यहाँ पे डिफ़ॉल्ट, और यहाँ पे भी आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट वर्क स्पेस ये आ जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आ गया था क्योंकि करप्ट हो गया था किसी वजह से उनका एप्लीकेशन। तो दो चीज़ें हमने आज सीखी, एक तो आपको फैक्ट्री रीसेट कैसे करना है corelDRAW, एफ एट प्रेस करके रखना है और स्टार्ट करना है तो हो जाएगा, येस करना है तो वो फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। और दूसरा, अगर आपका कोई वर्क स्पेस मिसिंग है तो ये ट्रिक आपको यूज़ करनी है, लेकिन याद रखिएगा यहाँ पे वो चाहिए ऑलरेडी, तभी आपको डिलीट करना है, तो वो वापस आ जाएगा ऑटोमेटिकली रिस्टोर। लेकिन अगर आपको यहाँ पे दिख ही नहीं रहा हो तो आपको वापस अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करना पड़ेगा corelDRAW। तो ये बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे पूछ रहे थे, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो अगर आपको ये दिक्कत आ रही है, प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये ट्राई करके देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you I see.